नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Roop Chandra. आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Roop Chandra tricky GS Guru। दोस्तों, आज एक बार फिर से हम नए टॉपिक के साथ उपस्थित हैं। इस टॉपिक का नाम है सिंधु घाटी की सभ्यता। दोस्तों, आज हम लोगों सिंधु घाटी की सभ्यता को विस्तार से पढ़ेंगे और Trick के साथ पढ़ेंगे दोस्तों। और मोस्ट इम्पोर्टेंट से परीक्षाओं में सिंधु घाटी सभ्यता से बहुत ही बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन निकलते हैं। तो देर ना करते हुए दो, दोस्तों हम लोग देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता, उसका रहन सहन, उसकी आर्थिक सामाजिक स्थिति, सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख प्रमुख स्थल के हम लोग चर्चाएं करेंगे। तो दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, सिंधु घाटी सभ्यता है कि नहीं, सिंधु घाटी सभ्यता किसे कहते हैं। दोस्तों हम लोग जानते हैं सिंधु घाटी सभ्यता भारत की, भारत की प्राचीन इस नगरीय सभ्यता को, यानी सिंधु घाटी सभ्यता को, भारत की प्राचीन इस नागरीय सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता या सैंधव सभ्यता के नाम से जाना जाता है, है कि नहीं दोस्तों। भारत की प्राचीन इस नगरीय सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता या संध्यव यानी सैंधव सभ्यता के नाम से जाना जाता है। किसको? सिंधु घाटी सभ्यता को। क्योंकि दोस्तों, क्योंकि इस सभ्यता से संबंधित, क्योंकि इस सभ्यता से संबंधित प्रारंभिक पुरास्थल, प्रारंभिक पुरास्थल जो प्रारंभिक पुरास्थल थे सिंधु अथवा उसकी सहायक, सिंधु अथवा उसकी सहायक नदियों के आसपास मिले थे, है कि नहीं। इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। दोस्तों, इसे सिंधु की सिंधु घाटी सभ्यता इसलिए कहते हैं क्योंकि इससे संबंधित जो प्रारंभिक पुरास्थल थे सिंधु अथवा उसकी सहायक नदियों के आसपास मिले थे, इसलिए इसे हम लोग सिंधु घाटी की सभ्यता कहते हैं। क्यों भाई? क्योंकि सिंधु घाटी के ही नदी के आसपास तमाम स्थल मिले थे, इसलिए हम लोग इसे सिंधु घाटी की सभ्यता कहते हैं। तो इतना हम लोग को मालूम रहना चाहिए, है कि नहीं। अब दोस्तों देखते हैं, यानी सिंधु घाटी सभ्यता को, यानी इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। क्यों भाई? इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है क्योंकि, क्योंकि हड़प्पा नामक सर्वप्रथम पुरा स्थल की खुदाई हुई थी। सबसे पहले किस स्थल खुदाई हुई थी? हड़प्पा नामक पुरा स्थल की खुदाई हुई थी, है कि नहीं दोस्तों। इतना हम लोग को मालूम होना चाहिए। <clears throat> अब देखते हैं दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित और प्रमुख तथ्य है। इसे कांस्य युगीन सभ्यता यानी सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। <clears throat> सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। कांस्य युगीन सभ्यता क्या है दोस्तों? क्योंकि सबसे पहले सिंधुवासी यानी सिंधु घाटी सभ्यता के लोग ही तांबा प्लस टिन, तांबा प्लस टिन मिला के किसका निर्माण करते थे? कांसा तैयार करते थे। इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को हम लोग कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता के लोग ही तांबा प्लस टिन मिला के किसका निर्माण करते थे? कांसा का निर्माण करते थे, है कि नहीं? दोस्तों इतना हम लोग को जानकारी रहना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों, यह भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पूछेगा भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता कौन थी? तो सिंधु घाटी की सभ्यता या भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता थी, क्योंकि दोस्तों पक्की ईंटें, पक्की नालियां वगैरह जो है मिले हैं, इसलिए हम लोग कह सकते हैं यह भारत की नगरीय सभ्यता थी या भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता थी। नेक्स्ट है दोस्तों, ये दोस्तों हड़प्पा सभ्यता को हम लोग हड़प्पा सभ्यता को आदि ऐतिहासिक काल में शामिल किया जाता है। किसमें दोस्तों? आदि ऐतिहासिक काल में शामिल किया जाता है। यानी हड़प्पा सभ्यता को दोस्तों हम लोग आदि ऐतिहासिक काल के भी नाम से जानते हैं, क्योंकि इस काल के लिखित, इस काल के लिखित और पुरातात्विक दोनों साक्ष्य मिले हैं। इस काल में लिखित और पुरातात्विक, पुरातात्विक में क्या होता है दोस्तों? जो खुदाई में प्राप्त हुए हैं, यानी लिखित और पुरातात्विक दोनों साक्ष्य मिले हैं, इसलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं? आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं। किसे दोस्तों? हड़प्पा सभ्यता को। परीक्षाओं में पूछ सकता है कि, कि हड़प्पा सभ्यता को और किस नाम से जाना जाता है, तो क्या हम बताएंगे? आदि ऐतिहासिक काल के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस काल के लिखित और पुरातात्विक दोनों साक्ष्य मिले हैं, है कि नहीं? नेक्स्ट दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता का काल निर्धारण। अगला जो है हमारा टॉपिक जो है सिंधु घाटी सभ्यता का काल निर्धारण, यानी उसका समय कब से कब तक माना जाता है दोस्तों। यानी सिंधु घाटी सभ्यता का काल निर्धारण, उसका काल यानी उसका समय क्या है, कब से कब तक माना जाता है। दोस्तों अन्य अन्य विद्वानों को अलग अलग मत था। कुछ लोग कहते हैं सिंधु घाटी सभ्यता इतने वर्ष पुरानी थी, कुछ लोग कहते हैं सिंधु घाटी सभ्यता इतने वर्ष पुरानी थी। तो देखते हैं किस किस विद्वानों को क्या क्या मत था दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों हम जानते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का काल निर्धारण। रेडियो कार्बन यानी सी चौदह, रेडियो कार्बन सी चौदह डेटिंग के अनुसार इस सभ्यता की सर्वमान्य तिथि दोस्तों क्या मानी जाती है? इस सभ्यता की सर्वमान्य तिथि 2350 से 1750 ईसा पूर्व मानी जाती है, है कि नहीं? ये दोस्तों बहुत परीक्षा में पूछा जाता है कि रेडियो कार्बन सी चौदह डेटिंग के अनुसार इस सभ्यता की सर्वमान्य तिथि कितनी मानी गई है? 250 से सॉरी 2350 से 1750 ईसा पूर्व मानी गई है। लेकिन दोस्तों अन्य विद्वानों का भी मत था कि सिंधु घाटी सभ्यता किस काल की है। तो देखते हैं हम लोग, अब देखते हैं थोड़ा नोट में देख लेते हैं हम लोग। अन्य विद्वानों को द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता का बताया गया काल जो इस प्रकार है, यानी कुछ विद्वान मानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता इतने वर्ष पुरानी थी। तो ये कौन कौन से विद्वान हैं हम लोग थोड़ा देखते हैं।
पहला है दोस्तों, पहले विद्वान का नाम है sir Mortimer Wheeler. Sir Mortimer Wheeler, इनका कथन था दोस्तों कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो समय था 2500 से 1500 ईसा पूर्व। ये जो है 2500 से 1500 ईसा पूर्व मानते हैं। कौन? Sir Mortimer Wheeler. ये कहते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है 2500 से 1500 ईसा पूर्व की थी। अगले जो विद्वान है दोस्तों, वूली, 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 वूली का मानना था कि अट्ठाईस ईसा पूर्व की जो है सिंधु घाटी सभ्यता है। और अगले जो है, हैं दोस्तों sir John Marshall. Sir John Marshall का कहना था कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है 3250 से 2750 ईसा पूर्व की थी, है कि नहीं। और अगले विद्वान है दोस्तों डीपी अग्रवाल। डीपी अग्रवाल का कहना था कि सिंधु घाटी सभ्यता 2350 से 1750 ईसा पूर्व मानी जाती है। और अगले लेखक है अल्विन। अल्विन का मानना था कि दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता 2150 से 1750 ईसा पूर्व तक मानी जाती है। तो अलग अलग विद्वानों को दोस्तों अलग अलग मत था, है कि नहीं। अगला देखते हैं दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार, यानी सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार कहाँ तक था, है कि नहीं, तो वही हम लोग देखेंगे। दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार लगभग भारत एवं पाकिस्तान में लगभग 1500 सौ स्थलों में पाया गया है। कितने स्थलों में? 1500 स्थलों में पाया गया है। सिंधु घाटी जो विस्तार था, सिंधु घाटी सभ्यता का जो दोस्तों विस्तार था, लगभग भारत एवं पाकिस्तान, कुछ भाग अफगानिस्तान में भी है। अब पाकिस्तान में लगभग 1500 स्थलों में जो है पाया गया है। जो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के समय विस्तार चल रहा है, सिंधु घाटी सभ्यता का पूरा क्षेत्र कैसे था? त्रिभुज के आकार का था। ये इंपॉर्टेंट है। पूछेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता का पूरा क्षेत्र किस आकार का था? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का पूरा क्षेत्र त्रिभुज के आकार था। किसके आकार का? त्रिभुज के आकार का था। इस सभ्यता का कुल क्षेत्रफल दोस्तों ये इंपॉर्टेंस है, यानी सिंधु घाटी सभ्यता का कुल क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था। कितने में? बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था। किसका? सिंधु घाटी सभ्यता का पूरा क्षेत्र। और दोस्तों ये किस आकार का था? सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्र त्रिभुज के आकार का था। और इस सभ्यता का दोस्तों कुल क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था। तो इतनी बातें हम लोग को मालूम रहना चाहिए। अब है दोस्तों हड़प्पा कालीन प्रमुख स्थल। हड़प्पा कालीन प्रमुख स्थल दोस्तों ये इंपॉर्टेंस है, महत्वपूर्ण स्थल जो दोस्तों खास खास स्थल है, यानी सिंधु घाटी सभ्यता संबंधित जो प्रमुख स्थल है खास खास उन्हीं की जो हम लोग चर्चा करेंगे दोस्तों। यानी जो ये हेडिंग है हमारी हड़प्पा कालीन प्रमुख स्थल, यानी हड़प्पा संबंधित प्रमुख स्थल कौन कौन से थे, तो उसी के बारे में हमारी लोग हमारी जो है चर्चाएं रहेंगी। दोस्तों सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता में पहला स्थल का नाम है जिसका नाम है हड़प्पा। आज हम लोग हड़प्पा के बारे में ही चर्चा करेंगे। सबसे पहला स्थल हड़प्पा। अब दोस्तों दोस्तों इसको हम लोग थोड़ा टिप्स देखेंगे। अब देखो यहाँ लिखे हैं हम हड़प्पा, वैसे तो इसकी स्पेलिंग दूसरी कुछ होती, लेकिन हम लोग यहाँ दोस्तों ट्रिक के माध्यम से देखेंगे और बताएंगे। हड़प्पा हम यहाँ लिखे क्या है, हड़प्पा। दोस्तों ह से बना लेंगे कि हम दोस्त लोग हरूपिया। हड़प्पा शब्द की जो उत्पत्ति हुई है किससे हुई है? हरूपिया से। यश से हो जाए क्या? हरूपिया। हड़प्पा शब्द की जो उत्पत्ति हुई है हरूपिया शब्द से हुई है। और दोस्तों यहाँ है ए, एस हो जाएगा अफगानिस्तान, और रास हो जाएगा दोस्तों आर हो जाएगा राम, यानी आर, आर से राम, एक आर हो जाएगा दया राम, यानी दयाराम साहनी। पास हो जाएगा दोस्तों पाकिस्तान, और अस हो जाएगा इंडिया, है कि नहीं? यानी इसका विस्तार अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया में है। और इसका हड़प्पा खुदाई किसने करवाया था दोस्तों? आर से बना लेंगे राम, यानी दयाराम साहनी, बाबू दयाराम साहनी जो है। और कहाँ दोस्तों? रावी नदी, रावी नदी के तट पर। आर से एक बना लेंगे रावी नदी। तो हड़प्पा, हड़प्पा हा से हड़प्पा, हा से हरूपिया, हरूपिया सबसे इसका जो है हुआ है। तो देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले लोग हड़प्पा, हड़प्पा के बारे में समझेंगे। सबसे पहले देखेंगे तो हड़प्पा खुदाई यानी उत्खनन वर्ष इसका कब था? 1921 ईस्वी में। कब इसका उत्खनन वर्ष था? यानी हड़प्पा की जो है खुदाई दोस्तों 1921 ईस्वी में हुई थी, है कि नहीं? और उत्खनन करता यानी हड़प्पा की खुदाई किसने करवाया है दोस्तों? हम लोग जानते हैं हड़प्पा की खुदाई जो है दोस्तों सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में, सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में, यानी एक अंग्रेज अधिकारी थे जिनका नाम क्या था? सर जॉन मार्शल, यानी सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में बाबू दयाराम साहनी, यानी राय बहादुर श्री दयाराम साहनी इनका पूरा नाम है। और कहीं कहीं दिया है कि दोस्तों बाबू दयाराम साहनी, यानी, यानी सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में बाबू दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खुदाई करवाया था। राय बहादुर श्री दयाराम साहनी इनका पूरा नाम है, यानी सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में बाबू दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खुदाई करवाया था। कब करवाया था? 1921 ईस्वी में। अब दोस्तों देखते हैं हम लोग हड़प्पा की अवस्थिति, यानी इसका विस्तार कहाँ है, अवस्थिति कहाँ है इसकी, किसका? हड़प्पा का। तो दोस्तों हड़प्पा की अवस्थिति कहाँ है? पाकिस्तान के, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मोंटगोमरी, मोंटगोमरी जिले में रावी नदी के बाएं तट पर। अब देखो दोस्तों यहाँ है आर, आर से बना लेंगे हम लोग क्या? रावी, रावी नदी के बाएं तट पर स्थित है। किस तट पर दोस्तों? बाएं तट पर स्थित है, है कि नहीं? अब हम लोग दोस्तों देखते हैं दोस्तों रावी नदी के बाएं तट पर स्थित है, है कि नहीं? अब देखते हैं हड़प्पा संबंधित महत्वपूर्ण साक्ष्य, यानी हड़प्पा की खुदाई में दोस्तों क्या क्या साक्ष्य मिले थे, कौन कौन सी जानकारी हम लोग प्राप्त मिलती है और खुदाई में क्या क्या प्राप्त हुए थे, यानी हड़प्पा संबंधित महत्वपूर्ण साक्ष्य क्या क्या मिले थे, उसी के बारे में हम लोग देखते हैं दोस्तों कि हड़प्पा में क्या क्या खुदाई में मिला था, है कि नहीं? तो सबसे पहले दोस्तों अन्नागार, क्या मिला था? अन्ना, जहाँ अन्न वगैरह रखा जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? अन्नागार। अन्नागार मिला था दोस्तों। तरबूज के बीज, तरबूज के बीज भी मिले थे। कहाँ? हड़प्पा सभ्यता में तरबूज के बीज मिले थे। और सिर के बैल खड़ी, सिर, सिर के बैल खड़ी, सिर के बल, सॉरी, सिर के बल खड़ी स्त्री के गर्भ से निकले पौधे की आकृति, यानी सिर के बल खड़ी स्त्री के गर्भ से निकलते पौधों, पौधे की आकृति वाली मुहर, आकृति वाली मुहर, शंख का बना बैल, किसका? शंख, शंख का बना बैल इत्यादि। ये सब जो है दोस्तों मिले थे किसमें? यानी हड़प्पा की खुदाई में, है कि नहीं? क्या मिला दोस्तों? फिर इसके बाद देख लेते हैं हम लोग अन्नागार, तरबूज के बीज और सिर के बल खड़ी स्त्री के गर्भ से निकलते पौधे की आकृति। यानी उस समय दोस्तों हरे भरे, हरे भरे के जो है दर्शाता है कि हरी भरी उर्वरता, यानी हमारा जो है सब फसल क्या थी? हरी भरी, है कि नहीं? उसी को दर्शाता है तो गर्भ से निकलते पौधों की आकृति वाली मुहर और शंख का बना बैल, ये जो है दोस्तों हड़प्पा सभ्यता की खुदाई में जो है साक्ष्य मिले थे, यानी खुदाई से जो है प्राप्त हुए थे। तो अब देखते देखते हैं हम लोग अगला स्थल, यानी हड़प्पा का अगला अगला स्थल, यानी सिंधु घाटी सभ्यता का अगला स्थल है, जिसका नाम है दोस्तों मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो है कि नहीं? ये इंपॉर्टेंस है मोहनजोदड़ो दोस्तों। मोहन जोदड़ो का अर्थ क्या होता है दोस्तों? माँ से मोहन और माँ से मुर्दा, मुर्दों, मुर्दों का टीला, यानी प्रेतों का टीला, मुर्दों का टीला, है कि नहीं? यानी शव का टीला, यानी मुर्दों का टीला। मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है? मुर्दों का टीला, है कि नहीं दोस्तों? मुर्दों का टीला। और दोस्तों अब लोग देखते हैं इसका तात्पर्य, यानी मोहनजोदड़ो तात्पर्य होता है मुर्दों का टीला। और देखते हैं दोस्तों आसपास की भूमि उर्वरा होने के कारण इसे जो है दोस्तों सिंधु का बाग भी कहते हैं। मोहनजोदड़ो को आसपास की भूमि उर्वरा होने के कारण इसे नखलिस्तान, ये इंपॉर्टेंस है, नखलिस्तान या सिंधु का बाग भी कहा जाता है। किसे? मोहनजोदड़ो को दोस्तों। क्यों कहा जाता है? क्योंकि आसपास की जो भूमि थी वो कैसी थी? उर्वरा थी। उर्वरा होने के कारण दोस्तों इसे हम लोग नखलिस्तान या सिंधु का बाग के नाम से जानते हैं। किसे दोस्तों? मोहनजोदड़ो को, है कि नहीं? तो इतना मोहनजोदड़ो हम लोग को मालूम रहना चाहिए। मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या दोस्तों? मुर्दों का टीला, है कि नहीं? अब दोस्तों देखते हैं हम लोग उत्खनन वर्ष, यानी मोहनजोदड़ो को उत्खनन वर्ष क्या है, इसकी खुदाई कब हुई थी? मोहनजोदड़ो की 1922 ईस्वी में इसकी खुदाई की थी। और उत्खननकर्ता, उत्खननकर्ता कौन है दोस्तों? खुदाई हुई थी कब? 1922 में। उत्खननकर्ता कौन थे? उत्खनन करता थे राखाल दास बनर्जी। राखाल दास बनर्जी ने दोस्तों इसकी जो है मोहनजोदड़ो की खुदाई करवाई थी। अब दोस्तों अवस्थिति देख लेते हैं, इसका स्थिति कहाँ है। तो मोहनजोदड़ो की जो अवस्थिति है कहाँ है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में। कहाँ? पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु, सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित है, स्थित था, है कि नहीं? कहाँ? सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित है या स्थित था, स्थित था।
और दोस्तों हम लोग जानते हैं कि जो हड़प्पा था वो रावी नदी के बाएं तट पर था, लेकिन यहाँ जो है जो मोहनजोदड़ो है ये सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित था। तो इतना हम लोग को मोहनजोदड़ो से मालूम रहना चाहिए। यानी इसकी खुदाई किसने करवाया था? राखल दास बनर्जी ने। और स्थिति कहाँ है दोस्तों? पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के दाएं तट पर है कि नहीं। अब दोस्तों देखते हैं हम लोग, यानी मोहनजोदड़ो से खुदाई जो प्राप्त होते महत्वपूर्ण साक्ष्य, यानी क्या क्या प्राप्त हुए थे महत्वपूर्ण साक्ष्य हम लोग देखेंगे। दोस्तों थोड़ा एक हमारी ट्रिक है, दो मिनट आप लोग देख हमारी ट्रिक सुन लीजिए, तब जो साक्ष्य मिले थे तुरंत मालूम हो जाएगा। दोस्तों यहाँ हम लोग बात कर रहे हैं स्थल, कौन सा स्थल? मोहनजोदड़ो। मोहन दोस्तों किसको कहते हैं? किस भगवान को, किस भगवान को मोहन के नाम से जानते हैं। दोस्तों जब पहले जो है प्राचीन काल में जब गोपियां पहले स्नान करती थी, गोपियां स्नान कहाँ करती थी? स्नानागार में। स्नानागार में गोपियां स्नान करती थी तो कपड़ा कौन चुराता था? कपड़ा चुराते थे मोहन। मोहन चुरा के लेके चले जाते थे और बहुत परेशान करते थे गोपियों को दोस्तों। तो गोपियां कहाँ नहाती थी? स्नानागार में। और कपड़ा कौन चुराता था? कपड़ा चुराते थे कौन? मोहन चुराते थे। और दोस्तों गोपियां नाचती थी भी, नाचती थी है कि नहीं, नृत्य वगैरह करती थी कौन? गोपियां। और नृत्य करती थी क्या पहनकर? साती, सूती, सॉरी सूती की साड़ी, सूती की साड़ी पहनकर जो है नाचती थी। कौन नाचते थे? गोपियां नाचती थी, है कि नहीं। तो अब कहाँ नहाती थी? स्नानागार में। तो कपड़ा कौन चुराता था दोस्तों? मोहन चुराता था। तो दोस्तों साक्ष्य में पूछेगा कि बृहत स्नानागार का साक्ष्य, बृहत स्नानागार का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो कपड़ा कौन चुराता था? मोहन। तो मोहन सो जाएगा क्या दोस्तों? मोहन सो जाएगा मोहन जोदड़ो, यानी बृहत स्नानागार का साक्ष्य मोहन जोदड़ो से मिला था। और ये भी दोस्तों पूछ सकता है सूती के साक्ष्य, यानी गोपियां सूती के साड़ी पहनकर नाचती थी, तो सूची सू, सूची के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं दोस्तों? सूती के साक्ष्य मिले हैं कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। और नर्तकी की मूर्तियां, नर्तकी की मूर्तियां यानी नाचने की मूर्तियां ये कहाँ से मिली हैं दोस्तों? मोहनजोदड़ो से, क्योंकि गोपियां नाचती भी थी, है कि नहीं। तो अब साक्ष्य हम लोग को दोस्तों याद हो जाएगा। अब देखते हैं महत्वपूर्ण साक्ष्य मोहनजोदड़ो में क्या क्या साक्ष्य मिले थे। सूती कपड़े के साक्ष्य, अब अब याद होगा, अब याद होता होगा दोस्तों। सूती कपड़े के साक्ष्य तथा मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया मूल की, यानी वास्तविक रूप से मेसोपोटामिया मूल की बेलनाकार मुहरें, ये भी जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई हैं। बेलनाकार मुहरें, कांसे की नर्तकी की मूर्ति। अभी दोस्तों बताया कि गोपियां नाचती थी, तो नाचती से क्या नर्तकी, यानी कांसे की नर्तकी की मूर्ति ये भी मिली थी कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। कांसे की नर्तकी के साक्ष्य मिले थे। और पशुपत शिव, शिव की आकृति वाली मुहर, यानी उसमें जो है पशुपत शिव के जो है आकृति बनी थी, पशुपति शिव की आकृति वाली मुहर भी मिली थी कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। जिसमें हाथी क्या बने थे दोस्तों? इसमें हाथी, बाघ, भैंसा, गैंडा तथा हिरन का अंकन हुआ है। इसमें क्या अंकन हुआ है? बाघ, भैंसा, गैंडा तथा हिरन का अंकन हुआ है, है कि नहीं दोस्तों? तो इतना हम लोग को साक्ष्य मालूम होना चाहिए। अगला साक्ष्य देखते हैं दोस्तों, थोड़ा नोट देख लेते हैं। नोट थोड़ा देखते हैं हम लोग। मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत, ये इंपॉर्टेंस है, वेरी इंपॉर्टेंस, मोस्ट इंपॉर्टेंस है। मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन है दोस्तों? अन्नागार है। क्या है? अन्नागार। ये पूछेगा मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन थी? अन्नागार है, जो कि दोस्तों मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत, ये इंपॉर्टेंस है, बहुत इंपॉर्टेंस है। मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत, सबसे बड़ी इमारत कौन थी दोस्तों? अन्नागार है। मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत वहां क्या है? अन्नागार है, जो कि दोस्तों 45 यानी पैंतालीस दशमलव सात एक मीटर लंबा है एवं पंद्रह दशमलव दो तीन मीटर चौड़ा है, है कि नहीं? मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन सी दोस्तों? वहां का अन्नागार, जो कि पैंतालीस दशमलव सात एक मीटर लंबा है एवं पंद्रह दशमलव दो तीन मीटर चौड़ा है। और दोस्तों देखते हैं हम लोग क्या साथ चलता है। मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार, यानी गोपियां कहाँ स्नान करती थी? स्नानागार में, यानी मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार के साक्ष्य मिले हैं। कहाँ से? मोहनजोदड़ो से स्नानागार के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? मोहनजोदड़ो से जो है। तो दोस्तों हम लोग अभी चर्चाएं कर रहे थे कि जो है गोपियां कहाँ नहाती थी? स्नानागार में। तो कपड़ा कौन चुराता था? मोहन, यानी स्नानागार के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? मोहनजोदड़ो से मिले हैं। दोस्तों इसी प्रकार से हमारा जो है वीडियो सिंधु घाटी सभ्यता का दोस्तों ये पार्ट, ये जो है Part One था। इसके, इसके बाद हम लोग Part 2 के बारे में चर्चा करेंगे। यदि आपको दोस्तों वीडियो पसंद हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए दोस्तों, और जो बेल आइकन घंटी है उसको भी दबा दीजिए ताकि हम ऐसे वीडियो बनाए तो सबसे पहले आपको जो है नोटिफिकेशन मिले। तो इसी प्रकार से हमारा वीडियो दोस्तों यहीं एंड होता है। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you, thank you so much.